हेलो दोस्तों, आप सबका मैं स्वागत करता हूं Elliott wave Nifty YouTube channel पर। इस वीडियो पे हम देखने वाले हैं nifty बैंक nifty पे कल हमारा जो प्रेडिक्शन था कि इधर से मार्केट आज थोड़ा ऊपर जाएगा, क्योंकि ये हमारा ए बनाए, ये बी बनाए, then ये सी के लिए मार्केट ऊपर जा सकते हैं। जो लगभग ये वाला जो गैप बनाए थे इस गैप के आसपास जो लगभग आपका 15,850 तक जा सकते हैं। तो मार्केट ने इधर से आज ऊपर जाने का कोशिश तो किया, तो मेरा एक्सपेक्टेशन ये है कि इधर से मार्केट थोड़ा और ऊपर चले जाने का प्रयास कर सकते हैं। तो इसको लेकर ही आज हम डिस्कस करेंगे as per Elliott wave theory की nifty और बैंक nifty, चाहे वो elliott wave theory हो या elliott wave theory के साथ साथ fibonacci extension के मुताबिक भी कल कौन सी दिशा पे जा सकते हैं और कहां से ये हमारा एंट्री और एग्जिट हो सकते हैं, सब कुछ देखेंगे इस वीडियो पर। और उसके बाद ऐसे ही 1 मिनट का चार्ट पे जाकर हम देखने वाले हैं कि लाइव हम कैसे इसको ट्रेड कर सकते थे 1 मिनट का चार्ट पे आज के दिन और कितना पॉइंट कमा सकते थे लॉजिकली। और इसको अगर आप 5 मिनट का चार्ट पर भी करना चाहें, जैसे कि 5 मिनट का scalping जो लोग करना चाहते हैं, आप लोगों के लिए भी ये हेल्पफुल होगा। तो चलिए अभी मेन चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं बड़ा टाइम फ्रेम से ये एक्चुअली होता क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। नॉर्मली कल जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि ये हमारा जो मेन काउंट है ये 1 2 3 4 5 हो गए हैं और उसके बाद जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये जो है ये हमारा हो गया एक्चुअली ए बी सी, ऐसा करके मार्केट जो है ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है और ये वाला जो एक हाई है इधर तक मिनिमम मार्केट को जाना चाहिए नॉर्मली। तो उस हिसाब से देखें तो हमारा ये एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट जो है कल के दिन इधर से ऊपर जाएगा। ओबियसली मैं उसको 15 minute, 5 minute and then last में 1 मिनट का टाइम फ्रेम पर भी जाकर दिखाऊंगा, लेकिन अभी के लिए मैं यही बोलना चाहूंगा कि इधर से हमारा एक्सपेक्टेशन है कि ये वाला लो को अगर होल्ड कर गया जो करना चाहिए उधर से ये मार्केट थोड़ा ऊपर जाएगा, ये हमारा एक्सपेक्टेशन है। लेकिन उसके साथ साथ कल हम आपको एक ऑल्टरनेट काउंट भी दिखाए थे, राइट, कि ये वाला जो पार्ट है उधर से अगर मैं इधर तक ले लूँ तो एक्चुअली ये जो 38% का जो लेवल है, चाहे इधर से देखे या फिर ये जो आपका वेव 2 जहाँ पर मैंने मार्क किया लगभग उस जगह से भी देखे तो ये 38% के आसपास एक्चुअली ये वेव खत्म हुआ है, जो एक्चुअली फोर्थ वेव होते हैं नॉर्मली 38% के आसपास खत्म। तो एक्चुअली इसको मैं अगर एक ऑल्टरनेट काउंट जो आप लोगों को बताया था कि ये जो है ये 1 2 then ये जो है ये अगर हमारा 3 है, जहाँ पर मैं ये फिफ्थ मार्क किया हूँ, ये फिफ्थ अगर ना होकर इधर हमारा थर्ड हुआ है तो ये may be my fourth and there is my fifth. Fifth के लिए ये वाला जो लो है इसको तोड़ के जो 17 जून पे बनाए थे उसको तोड़ के ये इधर से और नीचे आने का प्रयास कर सकते हैं। ये था हमारा ऑल्टरनेट काउंट कि किसी कारण अगर ये ऊपर ना जाकर ये बार लो को तोड़ के और भी बहुत नीचे आने का कोशिश कर रहा है तो ये पॉसिबिलिटी बन सकते हैं। तो अभी चलिए 5 मिनट या 15 मिनट का चार्ट पे जहां पर भी बेस्ट व्यू हमको मिलेगा उधर जाकर हम ये देखने का कोशिश करेंगे कि इधर से मार्केट कौन सी वेव पे अगर नीचे आना चाहे तो आ सकते हैं और अगर ऊपर जाना चाहे तो जा सकते हैं। चलिए 15 मिनट का चार्ट पे देखते हैं। पहले मैं fibonacci के माध्यम से ये दिखाना चाहूंगा कि इधर से इधर तक अगर सपोज कि मेरा ए हो गया, इधर तक अगर हमारा सपोज कि बी हो रहे हैं एंड then सी के लिए अगर मार्केट ऊपर जाने का कोशिश कर रहे होंगे तो ये जो है 15,899 का जो लेवल है इधर तक wave A is equal to wave C हो रहे हैं। तो ए और सी नॉर्मली क्या रिलेशन पे चलते हैं, आपस में बराबर होते हैं। तो इसको अगर आप डब्ल्यू और इसको एक्स इसको वाई भी मानना चाहे तब भी डब्ल्यू और वाई जो है ये आपस में बराबर होते हैं। तो उस हिसाब से भी अगर आप देखना चाहेंगे तो इधर से मार्केट को थोड़ा ऊपर जाना चाहिए और मिनिमम ये जो पंद्रह हज़ार आठ सौ निन्यानवे यानी कि पंद्रह हज़ार नौ सौ का लेवल तक जाना चाहिए, जो हमारा मेन काउंट है। बट कल मार्केट किस तरफ खोलते हैं और क्या क्या होते हैं इसके ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड करेगा। तो इसीलिए मैं आपको ऑल्टरनेट काउंट दे रहा हूँ, क्योंकि कल जब मार्केट खोलेगा तब तो मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगा, मैं शाम को वीडियो बनाता हूँ। तो एक ऑल्टरनेट काउंट जो था मेरा कि इधर ये फोर्थ वेव हो गया, इधर से ऊपर नहीं जाएगा, इधर से वन टू थ्री फोर फाइव करके नीचे आने का कोशिश करेगा। तो इधर हम वो देखने वाले हैं और छोटा टाइम फ्रेम पे जाकर और fibonacci थ्योरी के माध्यम से कि इधर से मार्केट अगर नीचे आना चाहे तो कौन सी वेव आज ये बनाए हैं और कल भी ये कौन सी वेव बनाए थे वो भी हम लॉजिकली देखने वाले हैं। तो चलिए अभी एक ऑल्टरनेट जो काउंट है उसका मार्किंग करते हैं। तो इसके लिए हम पाँच मिनट का टाइम फ्रेम पे जाना पसंद करेंगे। तो ये जो ऑल्टरनेट काउंट है आई थिंक इधर इसको आप one two three four five ऐसा पाँच सब पे वेव वन मार्क कर सकते हैं। This is your two and ये जो थ्री होते हैं थ्री पे ऐसा गैप्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसीलिए आप चाहेंगे तो इसको वेव थ्री मार्क कर सकते हैं। और fibonacci वाइज भी अगर आप देखना चाहेंगे तो ये अगर आपका लगभग वेव वन है, ये अगर आपका वेव टू है, तो वेव थ्री जो होना चाहिए ये नॉर्मली कहाँ तक होते हैं, one sixty one percent and then two sixty one percent. तो ये वन सिक्सटी वन परसेंट के आसपास तो कुछ खास हुआ नहीं, जिसको मैं थर्ड के बाद ये फोर्थ चला गया ऐसा कुछ मार्क करूं, तो इसीलिए 161 का जो लेवल है इधर मोस्ट प्रोबेबली काम नहीं किया, इधर 261 का जो लेवल है उधर तक शार्पली मार्केट चला आया। तो इधर तक मैं इसलिए थ्री मार्क कर रहा हूँ। देन ये फोर्थ वेव जो होते हैं वो क्या होते हैं कि ये आपका टू से थ्री का नॉर्मली थर्टी एट परसेंट के आसपास तक होते हैं। तो चलिए उसके लिए हमें fibonacci का जो लेवल है देखते हैं कि ये टू से थ्री का जो है इसका थर्टी एट परसेंट तक आया है कि नहीं। ओबियसली आया है, तो इसको आप वेव फोर आराम से मार्क कर सकते हैं fibonacci वाइज अगर देखना चाहें, क्योंकि बहुत सारे लोग सिर्फ fibonacci को पे डिपेंड करना चाहते हैं, तो इसलिए उन लोगों के लिए मैं बोलना चाहूँगी इसको आप फोर आराम से मार्क कर सकते हैं। एंड then जो है आपका जो फिफ्थ वेव होते हैं वो क्या होते हैं, ये थर्ड से नॉर्मल नीचे होना चाहिए और ये थर्ड से नीचे हो गया तो ओबियसली यही आपका फिफ्थ होगा, क्योंकि ये थर्ड है ये फोर्थ है तो ये फिफ्थ ही होना पड़ेगा ना, नॉर्मली यही होना चाहिए। और इसको मैं और कॉम्प्लिकेटेड बनाना नहीं चाहता, तो ये अगर पाँच सब वेव है तो हमारा जो प्रेडिक्शन था कि मार्केट जो है फाइव वेव पे नीचे जाएगा, मतलब फिफ्थ वेव के लिए, तो फिफ्थ के अंदर कितना सब वेव होते हैं। आई होप कि आप लोगों को ये वाला जो चार्ट है ये याद होगा। इधर मैं आप लोगों को क्या बोलता हूँ पर डे कि मार्केट जिस तरफ जाएगा, मतलब जिस तरफ उसका मेन काउंट होगा उस तरफ मार्केट पांच सब वेव पे जाएगा और ये first wave, third wave and fifth wave के अंदर पांच सब वेव्स ऐसा होते हैं, ठीक है। तो ये फिफ्थ जो है ये लोअर साइड पे बने या अपर साइड पे बने, इधर ऑब्वियसली लोअर साइड पे ही बनेगा, तो उस पे ये पांच सब वेव होना चाहिए। तो उस हिसाब से भी आप देखें तो ये जो वन टू थ्री फोर फाइव बना है ये एक्चुअली जो फाइव के अंदर पांच सब वेव होगा, फाइव का मतलब ये है कि ये वाला जो लो है इसको तोड़ के आना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके अंदर ये one two three four five ऐसा करके आना पड़ेगा। तो ये जो है ये बड़ा वाला ये जो फाइव है इसके अंदर का वन टू थ्री फोर फाइव ये पाँच सब बनाने का कोशिश कर रहा होगा। तो उस मुताबिक मैं इसको पाँच सब पे ए मार्क कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि इधर ही फाइव खत्म हो गया, ये मैं मार्क नहीं कर रहा हूँ। तो मोस्ट प्रोबेबली this is जो है ये होना चाहिए मेरा वेव वन। तब बात यह है कि ये अगर मेरा वेव वन हो गया, ये टू जो होते हैं तो टू कितना होता है, टू जो होते हैं ये वेव वन का नॉर्मली 61% के आसपास तक जाना चाहिए। तो ये जो है ये 61% से थोड़ा ऊपर गया, तो जो भी होता है ये ऑब्वियसली हमारा टू है। और ये रूल है कि वेव टू ये जो जीरो पॉइंट जिसको हम मान सकते हैं, मतलब जहाँ से वेव वन स्टार्ट हुए हैं, ठीक है, तो ये वेव वन जहाँ से स्टार्ट हुए हैं जिसको आप जीरो पॉइंट बोल सकते हैं, ये टू इससे ऊपर जा नहीं सकता, ये रूल है। ये गया तो इसको आप टू मान नहीं सकते। तो उस हिसाब से देखें तो ये वन है, ये टू हो सकते हैं अभी भी, क्योंकि ये इसके ऊपर गया नहीं, मतलब कोई भी रूल जो है ये ब्रेक नहीं किया, और ये जो है लगभग 61% के आसपास भी है, तो इसीलिए ये हमारा वेव टू हो सकते हैं। और ये टू के अंदर इसको हम ए, इसको बी, इसको सी मानना चाहेंगे तो तब भी आप ऐसा कर सकते हैं, जैसे कि इधर से ये जो है इधर तक हो सकते हैं मे बी आपका ए, इधर तक मे बी हो सकते हैं आपका बी, एंड ये जो है ये होना चाहिए आपका सी। तो ये जो सी वेव होता है, सी के अंदर नॉर्मली पांच सब वेव रहते हैं, तो उसको हम वन मिनट का टाइम फ्रेम पे जाकर देखने का कोशिश करेंगे कि ये जो सी वेव जो है ये इधर तक क्यों खत्म हो रहा है, क्योंकि इसके अंदर कितना सब वेव है उसका रिलेशन भी देखेंगे। बट अभी के लिए मैं ये बोलना चाहूँगा, ये जो है ये अगर हमारा ए है, ये बी है, तो लगभग ये जो सी है ये इधर तक या इसके आसपास तक होना चाहिए था, ठीक है। तो ये सी जो है लगभग इसके आसपास तक खत्म हुए हैं, तो इसीलिए ये टू के अंदर नॉर्मली तीन जो सब वेव रहते हैं जिसको हम ए बी सी भी मार्क कर सकते हैं, तो इस इसको मैं सी मार्क कर सकता हूं। और इसके बाद इधर से मार्केट को घूम जाना चाहिए था, तो मार्केट उधर से अल्टीमेटली घूम गया। तो मे बी ये हमारा जो ऑल्टरनेट काउंट जो मैं बोल रहा था शायद उस तरफ मार्केट जाने का प्रयास कर सकते हैं। इधर अल्टीमेटली क्या हो सकते हैं, ये वन हो गया, ये टू तो हो गया, इसको हम वन मिनट का चार्ट पे जाकर अभी देखेंगे। बट इधर जो है ये एक्चुअली क्या हो रहा है, ये जो थ्री है, थ्री के अंदर भी जो पांच सब होते हैं मे बी one two three four five ऐसा हो सकते हैं। तो तब जो ये जो है ये वाला जो थ्री है इस थ्री के अंदर एक्चुअली one two three four five होने का कोशिश कर रहा होगा, ठीक है। तो चलिए उसका भी fibonacci जो लेवल है वो चेक कर लेते हैं। तो उस हिसाब से भी देखें तो ये 61% से थोड़ा ऊपर जा रहे हैं, और ये अगर ये वाला जो लेवल है, ये जो टू जहां पर मैंने मार्क किया इसके ऊपर ये नहीं जा सकता, क्योंकि ये भी तो किसी ना किसी टाइम फ्रेम का वेव वन है। हो सकता है कि और छोटा टाइम फ्रेम का, चाहे एक मिनट का टाइम फ्रेम का हो सकते हैं, बट ये जो टू हो रहा है राइट, तभी जाकर ये थ्री फोर फाइव मिलाकर ये थर्ड कंप्लीट करेगा। तो ये जो टू होगा ये वाला जो जगह है जहां से एक्चुअली जीरो पॉइंट मान सकते हैं इस वेव वन का, ये वाला वेव वन की बात नहीं कर रहा हूँ, इसका जीरो पॉइंट इधर था, तो ये वाला जो जीरो पॉइंट है इससे ऊपर अगर ये कल चाहे कोई गैप अप या किसी कारण खुल गया तो मोस्ट प्रोबेबली हमारा जो मेन काउंट है उसकी तरफ ही मार्केट चला जाएगा। जो मैं बोल रहा था कि गैप जहां पर मार्केट ने डाउन किया था उस जगह की तरफ जो 15,900 के आसपास तक ए is equal to सी जो मैंने वीडियो का शुरू में आपको दिखाया, उधर तक मार्केट चला जा सकते हैं। और अगर कल इधर से मार्केट जो है इस लेवल को नहीं तोड़ा तो क्या करेंगे हम, इधर ऊपर के साइड पे बाई करने का कोशिश नॉर्मली नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो है इधर से ये वन के बाद ये टू करेगा, फिर ये आपका थ्री फोर फाइव मिलाकर ये वाला थ्री को कंप्लीट करेगा, then four five के लिए मार्केट और नीचे आकर जो सत्रह जून का जो भी ये लो बनाए थे उसको ये तोड़ के और नीचे जाने का कोशिश करेगा। और ये सब कुछ जो भी मैं बोल रहा हूँ ये सब कुछ है पाँच मिनट, एक मिनट, पंद्रह मिनट का चार्ट पे, तो ये सब कुछ है एकदम अल्ट्रा शॉर्ट टर्म के लिए। ओके, तो ये fibonacci वाइज भी अगर हम देखना चाहें तो ये में भी क्या हो सकता है कि ये वाला जो थर्ड के अंदर वन टू थ्री फोर फाइव करने का कोशिश कर सकते हैं, ये एक मार्किंग हो सकते हैं जो मुझे लग रहे हैं। और अगर हमारा मेन काउंट की तरफ देखें तो मेन काउंट की तरफ जो है, जो मैंने बोला कि ए बी सी कर सकते हैं, तो ये सी और ए जो आपस में बराबर होगा पंद्रह हज़ार शायद नौ सौ के आसपास तक, जहाँ पर गैप मार्केट बनाए थे। तो ये वाला जो लेवल है इसको अगर मार्केट ने तोड़ दिया किसी कारण तो मैं भी इसके लिए जा सकते हैं। और अगर इसको होल्ड किया तो जो हो सकते हैं ये वाला जो टू होगा, इस टू के अंदर नॉर्मली क्या हो सकते हैं ए बी सी ऐसा करके मार्केट क्या कर सकते हैं, सी के अंदर एक दो तीन चार पाँच करके मार्केट एक एंडिंग डायगोनल पैटर्न बनाने का कोशिश करके मार्केट नीचे आ सकते हैं। और ये एंडिंग डायगोनल पैटर्न क्या होता है, चलिए वन मिनट का चार्ट पे जाकर हम जब लाइव देखेंगे तब देख लेंगे। तभी चलिए हमारा वन मिनट का चार्ट पे चलते हैं। इधर मैं आप लोग को ये दिखाना चाहूँ कि ये वाला जो जगह इधर कल का आखिरी पे, मतलब दिन का जो एकदम एंडिंग पॉइंट है उसके जस्ट कुछ मिनट पहले, जैसे कि पाँच दस या पंद्रह मिनट पहले ये क्या बनाए थे मार्केट जो इधर एंडिंग डायगोनल जैसा पैटर्न बनाए थे। अब ये कल क्या कर रहे हैं मार्केट, उसके ऊपर आज क्या करेगा डिपेंड कर सकते हैं। तो इधर से जो है हम क्या कर सकते हैं, ये एक दो तीन चार पाँच ऐसा कुछ मार्क कर सकते हैं। तो ये वाला जो आपका फोर्थ वेव है इसके ऊपर जब मार्केट चला जाते हैं हम क्या करते हैं, तब जाकर हम बाई करते हैं। ये एक एंडिंग डायगोनल पैटर्न बोलते हैं जिसको मैं थोड़ी देर पहले ही बस बोल रहा था। तो ये फोर्थ वेव के जब ऊपर चला जाएगा this is going to be my a buying setup. और आज दिन का शुरू में क्या हुआ, जैसे कि हमारा प्रेडिक्शन भी था कि मार्केट क्या कर सकते हैं कि इधर से सी के लिए भी ऊपर जा सकते हैं। तो उस हिसाब से भी अगर आप देखना चाहिए जो हमारा मेन काउंट जो है उस तरफ मार्केट ने क्या किया, ये गैप खोल गया, उधर से शार्पली एक नीचे आया। नॉर्मली इसको अगर आप वन और टू मार्क करना चाहेंगे तो ये मे बी माई थ्री के लिए ऊपर जा रहा होगा। तो सपोज कि इधर अगर हमारा पोजीशन हुआ होता, अगर कल हम नहीं लिए होते, आज सुबह पे इधर अगर हम ले लिए होते with the stop loss of this one, ये वाला जो फाइव मैंने मार्क किया इसके नीचे स्टॉप लॉस लगाकर ले लिए होते, तो ऑब्वियसली मार्केट जो है कहाँ तक जा सकते हैं, ये मे बी माई वेव वन, इसको मैं अगर टू मार्क कर रहा हूँ, then ये जो थर्ड वेव होते हैं ना, थर्ड वेव का जो रूल होते हैं वो क्या बोलते हैं, थर्ड वेव का रूल बोलते हैं ये आइदर क्या करेगा 161% के आसपास तक जाएगा या फिर नेक्स्ट जो हो सकते हैं ये 261% के आसपास तक जाएगा। अब इधर एक बात है कि इसको अगर मैं वन मानूं, इसको मैं टू मानूं, ये टू का करेक्शन कैसा हुआ है, शार्पली हुआ है, ठीक है। और हमारा जो मेन ट्रेंड है उसकी तरफ हमेशा हम पांच सब को ढूंढने का कोशिश करते हैं, क्योंकि मेन ट्रेंड की तरफ हमेशा मार्केट पांच सब पे जाते हैं और इधर से ये सी होने के लिए भी जा रहा होगा, तो इसको हम पांच सब पे बांटने का कोशिश करेंगे। तो इधर अगर हमारा वन है, ये टू जो है ये शार्पली चला है, इधर एक मतलब जो अच्छा खासा रेड कैंडल हुआ उसको देखकर ही पता चल रहा है कि ये टू जो है ये शार्पली चला है, तो थ्री जो होगा ये ऊपर जाएगा। बात यह है कि थ्री के लिए दो लेवल है, एक हो सकते हैं ये वाला जो लेवल है कि ये 161% का लेवल, और दूसरा जो लेवल हो सकता है ये 261% का जो लेवल है, ये भी हमारा एक टारगेट हो सकते हैं। तो पहला टारगेट ऑब्वियसली 161 क्योंकि यही पास है। लेकिन क्या होता है कि थर्ड के बाद जब फोर्थ बनेगा वो कैसा बनेगा, जब टू ऐसे शार्पली चले हैं तो फोर्थ जो होना चाहिए वो थोड़ा टाइम लेकर बनना चाहिए। ऐसा नहीं कि वन के बाद टू ऐसा हुआ, थ्री के बाद फोर ऐसा हुआ, ऐसा नहीं होते, ठीक है। वन के बाद टू अगर शार्प हुआ, थ्री के बाद फोर जो होते हैं ऐसा फ्लैट होते हैं नॉर्मली। फिर फिफ्थ के लिए मार्केट जाते हैं जिसको बोलते हैं रूल ऑफ ऑल्टरनेशन, ओके। तो ये वन है, ये टू है, तो ये जो थर्ड के बाद जहां पर भी हमारा थर्ड कंप्लीट होना चाहिए उसके बाद फोर्थ को कैसा होना चाहिए, फोर्थ ऐसा फ्लैट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि इधर से थोड़ा ऐसा नीचे आ गया तो मैं बोल दिया ये फोर्थ है, नॉर्मल ये होना नहीं चाहिए। तो अभी चलिए देखते हैं कि ये जो फोर्थ है ये कैसे बनते हैं और कहाँ तक बन सकते हैं। इधर से अगर आप देखना चाहेंगे तो I think इधर आप लोगों को दिख रहा होगा, इसको अगर आप थर्ड मानेंगे तो एक्चुअली फोर्थ जो ऐसा शार्पली इधर चले आए हैं, तो इसको आप फोर्थ नहीं मान सकते पहली बात, क्योंकि ये भी शार्प है ये भी शार्प है, ऐसा हो नहीं सकता पहली बात। और दूसरी बात है टाइम वाइज भी एक ऑल्टरनेशन होता है, सिर्फ प्राइस वाइज नहीं, ये टाइम वाइज भी ऑल्टरनेशन है। ये अगर बहुत ही कम समय पाने हैं और मैं दो तीन या चार कैंडल पे ये बन गया टू, इसको अगर आप थ्री मानेंगे ये फोर्थ जो है ये बस दो तीन कैंडल पे नहीं बन सकते, इसके लिए एक थोड़ा टाइम लेना चाहिए, ठीक है। इधर तक बनना चाहिए, फिर फोर्थ पे एक ट्रायंगल बना सकते थे, तो ऐसा कुछ भी इसने बनाया नहीं। तो इसीलिए मैं अगर इसको वन मार्क करूँ, इसको टू मार्क करूँ, तो मैं मार्क करना चाहूँगा इसको थ्री, क्योंकि इधर देखिए फोर्थ के लिए बहुत ज़्यादा समय बीते हैं। तो maybe here is my fourth and here is going to be my fifth. अब ऑब्वियसली हमारा जो एक्सपेक्टेशन होते हैं, जो मैं लगातार आप लोगों को बोलता हूँ वो क्या है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, फोर। अब ये थर्ड के बाद ही हमको निकल जाना चाहिए था, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है कि ये फोर्थ और फिफ्थ पे ज़्यादा पैसा नहीं बनता वन मिनट का चार्ट पे, स्पेशली जो लोग ऑप्शन बायर्स होते हैं, ठीक है, जो दस हज़ार, बीस हज़ार, पाँच हज़ार का कैपिटल लेकर बना रहे हैं। आप लोगों के लिए मैं इतना बोल सकता हूँ कि ये फोर्थ और फिफ्थ के लिए अपेक्षा मत कीजिए, इससे पहले भी मैं बहुत बार बोल चुका हूँ। और ठीक है, तो और ऑब्वियसली आज का दिन मार्केट साबित भी वही किया कि हम अगर पकड़ के रखते तो क्या हो सकता था, इससे बाद थोड़ा ऑब्वियसली और ऊपर जा सकता था, बट उसके बाद मार्केट क्या किया है, शार्प फॉल दिए हैं। ऑब्वियसली इस फॉल को हम कैसे कमा सकते थे ये अलग बात है, बट पहले हमको कहाँ से एंट्री था, एकदम शुरू में इस जगह के आसपास ही एंट्री होना चाहिए था। जो कल अगर हम एंट्री ना लिए होते तो आज शुरू पे ये वाला टू बनाने के बाद ये जो ग्रीन कैंडल इधर एक बनाए थे, इसको मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, ये वाला जो ग्रीन कैंडल है इसके ऊपर ही आपका पोजीशन होना चाहिए था, जो लगभग आपका पंद्रह हज़ार चार सौ उनतीस के आसपास है। ऑब्वियसली मैं कल के एनालिसिस के साथ आज के एनालिसिस को थोड़ा मैच करने का कोशिश कर रहा हूँ, इसीलिए आप लोगों को समझने का दिक्कत हो सकते हैं, तो आप लोग काइंडली दोबारा देख लेना।
बट मेरा ये मानना है अल्टीमेटली कि ये जो है वन है, ये आपका टू है, तो ये जो थ्री इधर तक नहीं हुए हैं क्योंकि ये फोर्थ जो है ये ज़्यादा देर तक ऐसा समय नहीं बिताए। तो इधर अगर हम हो सकते हैं मैक्सिमम सेफ गार्ड के लिए या आपका मनी मैनेजमेंट करने के लिए अपना जो अमाउंट है उसका फोर्टी परसेंट से फिफ्टी परसेंट तक निकल भी चुके होते। जैसे अगर हमारे पास दस लॉट होते तो उसमें से हम पाँच लॉट जो है ये एक्चुअली बुक कर लिए होते, ठीक है, इस पर्टिकुलर जगह के आसपास, और उसके बाद बाकी को ट्रेड कर सकते थे। तो ओबियसली इधर अगर आज का दिन पे इंटरडे पे एंट्री हुआ होता पंद्रह हज़ार चार सौ उनतीस पे, तो फर्स्ट टारगेट जो है ये पंद्रह हज़ार पाँच सौ तेरह, अब ओबियसली ये जो है अस्सी नब्बे पॉइंट है, ये कम नहीं है, और बाकी जो फिफ्टी परसेंट है उसको आप इधर तक पकड़ के रखें। आप इसके बाद भी आप पकड़ के रखना का नॉर्मली ज़रूरत नहीं है, ठीक है। स्पेशली जब ये फोर्थ ऐसे बांधते हुए आपको दिख रहे हैं, फिफ्थ के लिए ऊपर जाएगा ऑब्वियसली, तब आप इस लाइन के आसपास ही एग्जिट का आपको मौका दे सकते हैं। बट एक्चुअली देखें तो इस फोर्थ वेव का कोई भरोसा नहीं होता, ये फोर्थ वेव जो है ये ऐसा बहुत देर तक चल सकते थे, ऐसा कुछ कर सकते थे। तो इसलिए आपको एक्चुअली इधर से जब ये ऐसा कुछ करते हुए दिख रहे हैं, मतलब इधर से एक बार टच किया, सेकंड टाइम गया, इधर से टच किया, नीचे आ रहे हैं, तो मे भी एक फ्लैट फोर्थ का निशानी हो रहे हैं, ओके, क्योंकि फ्लैट जो होते हैं वो कुछ इस तरीके से होते हैं। ये वाला होता है आपका फ्लैट जो आज मार्केट पे हुआ है। इधर देखिए क्या हुआ, इधर से आपका मेन ट्रेंड है तो उसका ए बी सी ऐसा कुछ करते हैं। इधर ए बी सी आपस में समान होता है और एक ही जो लाइन है इसको ये इधर एक बार हिट किया, इधर दूसरी बार हिट किया, उसके बाद चले आते हैं। बहुत सारे लोग इसको डबल टॉप मानकर ट्रेड करेंगे नीचे के लिए, ओबियसली वो लोग लॉस पे होंगे और उनको पता भी नहीं चलेगा कि क्यों हुआ। लेकिन जब हम ELLIOTT WAVE कर रहे हैं तो हमको पता चलना चाहिए ये अगर थर्ड है, ये फोर्थ है, तो इसको आप लोग ऐसे डबल टॉप जो है ऐसा मान कर ट्रेड लेने का कोई ज़रूरत नहीं था, क्योंकि ये फोर्थ वेव है, एक्चुअली हमारा मेन ट्रेंड जो है अभी भी फिफ्थ वेव की तरफ जा सकते हैं। तो ऑब्वियसली हम इधर से ट्रेड नहीं करेंगे। तो बाकी जो है पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर के आसपास ही या उससे थोड़ा नीचे इस जगह के आसपास है, जैसे पंद्रह हज़ार पाँच सौ फिफ्टी नाइन या पंद्रह हज़ार पाँच सौ साठ के आसपास जो है हमको एक्चुअली निकल जाना चाहिए था। जब हमको ये कॉन्फर्म हो गया, एक बार टच किया गया, ऊपर गया, फिर से टच करके नीचे आ रहा है जो एक्चुअली फ्लैट है, तो इधर हमको निकल जाना चाहिए था, दैट्स इट. तो हम आज के दिन पे जैसे कि हमारा मेन ट्रेंड जिस तरफ होता है नॉर्मली हम उस तरफ ही ट्रेड लेने का कोशिश करते हैं, तो इधर ऊपर की साइड पे जब मार्केट मौका दे रहे हैं तो हम क्यों ना ले। वो वैसे आज ये नीचे आ गया, अगर ये ना आकर और ऊपर जाता तो और बेहतर होता मैं भी, लेकिन जब ये नीचे आ गया तो हमारा ऑल्टरनेट काउंट की तरफ शायद एक कल जा सकते हैं। बट अभी के लिए मैं यही बोलना चाहूँगा कि इसको आपको ऐसा fibonacci लगाकर लॉजिकली ट्रेड करना चाहिए। और अगर इतना कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को फिर से देखिए, और फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो काइंडली आप लोग कमेंट करके बताइए, मैं ऑब्वियसली आप लोगों को हर एक कमेंट का मैं आंसर दूंगा। और आप लोगों को अगर ये वीडियो से कोई नॉलेज मिला, कोई लर्निंग मिला, तो काइंडली आप लोग इसको लाइक और कमेंट कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं और नए लोग जो है सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों का पर डे लाइक और कमेंट से ही हमारा वीडियो का रीच भी बढ़ते हैं, बहुत सारे लोगों से हम नए नए लोगों से जोड़ते हैं। तो इसीलिए हमारा यही रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग भी इसे लाइक और कमेंट कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.